हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस चैनल पे हम आपके लिए हमेशा दो जॉब अपडेट लेकर आते रहते हैं। जो जॉब अपडेट लेकर आते हैं, हम कोशिश करते हैं आपको जॉब प्रोवाइड, जो जॉब अपडेट है वो बी बीटेक लेवल के स्टूडेंट के लिए, साथ ही साथ जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी इंजीनियरिंग फील्ड से, उनके लिए भी जॉब अपडेट लेकर आते हैं। उसके बाद साथ ही साथ हम जनरल कंपटीशन, जिन्होंने जनरल ग्रेजुएशन करके रखा है, कोई भी अपना ब्रांच से एमएससी, बीएससी, बीए, बीकॉम, जिस डिपार्टमेंट से भी अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करके रखा है, उनके लिए भी जॉब अपडेट इस चैनल पे आते रहते हैं। और आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए भी जॉब अपडेट अपडेट लेकर आता हूँ। आईटीआई टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन सारे, मतलब पूरा फुल्ली देखा जाए, मैं पूरा ग्रेजुएशन से टेंथ से लेकर पूरा ग्रेजुएशन तक के जॉब अपडेट इस चैनल पे आपको देखने के लिए मिलते हैं। अभी जो बात करें, आप देख सकते हैं, आपने तो देख ही लिया होगा, आज जो जॉब अपडेट लेकर आया हूँ मैं वो Hindustan Copper Limited की तरफ से है। Hindustan Copper Limited एक ये आपका पीएसयू कंपनी है, पीएसयू सेक्टर का कंपनी है, एक आपका फुल्ली गवर्नमेंट जॉब रहेगा। इसमें जो वैकेंसी निकल कर आया है वो आपका आया है जीईटी पोस्ट के लिए आया हुआ है, जीईटी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी और साथ ही साथ मैनेजमेंट ट्रेनी एमटी, इस दो पोजीशन से आया हुआ है। इसमें आपका जीईटी और एमटी के पोजीशन देखने के लिए मिलेंगे और साथ ही साथ एक्सपीरियंस बेसिस पे भी जॉब निकाली गई है। जो पहले से वर्किंग पीरियड में है उनके लिए हायर पोजीशन पे वैकेंसी निकाला गया है। बात करें इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया आपका बी बीटेक मांगा गया है जीईटी लेवल के लिए और एमटी के लिए आपका एमबीए मांगा गया है क्वालिफिकेशन। और आपका जो एक्सपीरियंस बेसिस में है इसमें आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है हर पोजीशन के लिए और इसमें जो आपका डिग्री मांगा गया है बीई या बीटेक मांगा गया है। इसमें डिप्लोमा वाले कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। पोजीशन अच्छी खासी निकाली गई है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए और आपका एमटी में देखा जाए तो एचआर के लिए और भी काफ़ी सारे पोजीशन निकाली गई है। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। अभी हम एडवर्टाइजमेंट में देखेंगे किस पोजीशन पे कितने सारे पोस्ट निकाले गए हैं और क्या-क्या उनका एज क्वालिफिकेशन रहेगा आपका, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, हर चीज़ डिस्कस करेंगे हम। तो चलते हैं एडवर्टाइजमेंट में। ओके दोस्तों, आप देख सकते हैं Hindustan Copper Limited का एक एडवर्टाइजमेंट मैंने खोल रखा है। ये करंट रिसेंट में एडवर्टाइजमेंट आया हुआ है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं, ये आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर है जो रिसेंट में आया हुआ है एडवर्टाइजमेंट। ये डेट भी देख सकते हैं आप, इकतीस जनवरी 2023 का ये एडवर्टाइजमेंट का फ्लोर डेट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नोटिफिकेशन निकाला गया है, आप, आप देखिए, notification for special recruitment drive for S C S T and O B C candidate for the post of deputy manager और सीनियर मैनेजर का पोस्ट के लिए निकाला गया है। इसमें जो रहेगा आपका एक्सपीरियंस बेसिस पर रहेंगे। इस पोजीशन के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेशर के लिए आपका यहाँ पे निकाला गया है, ये आपका देख सकते हैं आप, appointment as a management trainee और ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का आपका फ्रेशर के लिए ये वैकेंसी निकल कर आया है।
तो आगे बात करते हैं, ये आप देख सकते हैं कंपनी का पूरा डिटेल्स दिया हुआ है, कंपनी क्या काम करती है, किस फील्ड में काम करती है। ओके, इनका फाइनेंशियल ईयर का नेट प्रॉफिट टर्नओवर कितना है, सब कुछ देख सकते हैं आप। तो अभी हम डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं। पॉइंट पे जो है आपका जो बात मैं बोलने वाला हूँ अभी, स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव जो है S C S T candidate के लिए और ओबीसी कैंडिडेट के लिए ही सिर्फ यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया है। देख सकते हैं आप सीनियर मैनेजर के लिए ग्रेड जो रखा गया है ई फोर ग्रेड रखा गया है। आपका बेसिक सैलरी स्ट्रक्चर जो है आपका seventy thousand to two lakh का आपका सैलरी स्ट्रक्चर है। आपका डिपार्टमेंट दिया है जियोलॉजी डिपार्टमेंट से होना चाहिए आपका, कैटेगरी आपका एसी होना चाहिए, पोजीशन है आपका नंबर वन पोजीशन वन निकाले गए हैं। डिप्टी मैनेजर में आप देख सकते हैं डिप्टी मैनेजर का आपका जो ग्रेड रहेगा ई टू ग्रेड का रहेगा। बेसिक जो सैलरी का स्ट्रक्चर जो दिया है fifty thousand to one lakh sixty thousand का स्ट्रक्चर है आपका सैलरी स्ट्रक्चर। डिपार्टमेंट इसमें दिया गया है सर्वे से आपका रहेगा, कुछ पोजीशन इलेक्ट्रिकल से, आर एन डी और एम एन सी, इन पोजीशन से आपको पोस्ट निकाले गए हैं। देखा जाए वन पोस्ट आपका एसी कैटेगरी के लिए है और एक ओबीसी के लिए है, ये आपका सर्वे डिपार्टमेंट में। इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में आपका एस एस टी कैंडिडेट के लिए एक पोस्ट है और आर एन डी डिपार्टमेंट में आपका एस टी के लिए वन पोस्ट है और ओबीसी के लिए वन पोस्ट है। ओके, टोटल टू पोस्ट निकाले गए हैं और एम एन सी में आपका एस टी के लिए वन पोस्ट है। टोटल पोजीशन जो निकाला गया है एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए S C S T O B C community से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए आपका टोटल सेवन पोजीशन निकाला गया है। चलिए बात करते हैं, ये तो हो गई आपका एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए। अभी हम लोग बात करते हैं फ्रेशर कैंडिडेट जिन्होंने जो अभी तक फ्रेशर है उनके लिए निकाला गया है। ये बात ध्यान रखिए, इसमें जो है आपका गेट का स्कोर ज़रूरी नहीं है, विदाउट गेट की वैकेंसी निकाली गई है, इसमें गेट का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपल फॉर्म भरना है और जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसी के थ्रू आपको जाना है। अभी हम बात करते हैं आपका appointment as a M T management trainee का। मैनेजमेंट ट्रेनी का आप देख सकते हैं जो ग्रेड आपका रखा गया है ई वन ग्रेड है आपका मैनेजमेंट ट्रेनी का। सैलरी स्ट्रक्चर जो बेसिक दिया है आपका forty thousand to one lakh forty thousand का आपका सैलरी स्ट्रक्चर है। पोजीशन जो निकाले गए आपका फाइनेंस में निकाला गया है, एचआर में, लॉ में और एमएनसी में निकाला गया है। फाइनेंस में आपका टोटल फाइव पोजीशन है, जिसमें आपका जनरल के लिए एक पोजीशन है, ईडब्ल्यूएस के लिए वन है, एससी के लिए, एसटी के लिए और ओबीसी के लिए, मतलब हर कैटेगरी से आपका टोटल एक एक पोस्ट निकाले गए हैं। टोटल पोजीशन आपका पाँच पोजीशन रहेगा फाइनेंस डिपार्टमेंट में। एचआर में आपका टोटल फाइव पोस्ट है, जिसमें आपको जनरल के लिए दो पोजीशन निकाले गए, ईडब्ल्यूएस के लिए वन है, एससी के लिए वन है, एसटी के लिए कोई पोजीशन नहीं है और ओबीसी के लिए वन पोजीशन है। बात करें लो की, लो में आपका टोटल पोजीशन वन पोजीशन निकाला गया है, जनरल के लिए आपका वन पोजीशन है और उसके बाद आपका और कैटेगरी में कोई पोजीशन है, सिर्फ जनरल के लिए निकाला गया है। एमएनसी में बात करें तो आपका टोटल पोस्ट जो निकाले गए दो निकाले गए और आपका जनरल के लिए वन पोस्ट है और ओबीसी के लिए वन पोस्ट है। टोटल पोजीशन आपका फ्रेशर के लिए थर्टीन पोजीशन निकाले गए हैं हर डिपार्टमेंट में। चलिए अभी बात कर लेते हैं इंजीनियरिंग के लिए, जिन्होंने जी टी ओके जिन्होंने बी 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 टेक करके रखा है उनके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जीटी के लिए आपका रहेगा, इसका भी जो ग्रेड स्केल रहेगा आपका ई वन ग्रेड का जॉब है, ये आपका एग्जीक्यूटिव वन है। पे स्केल देखा जाए इसका forty thousand to one lakh forty thousand का आपका पे स्केल दे रखा है। इसमें जो कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे आपके बी बी टेक जिन्होंने कर रखा है आपका इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से, वो कैंडिडेट एलिजिबल इस फॉर्म को भरने के लिए। इसमें भी आप देख सकते हैं आपका जो पोजीशन निकाला गया है इलेक्ट्रिकल के लिए तीन पोजीशन निकाला गया है जो जनरल कैटेगरी में है, ओके। और मैकेनिकल के लिए एसी में बैकलॉग में एक पोस्ट निकाला गया है। टोटल पोजीशन जो निकाला गया है जीईटी के लिए टोटल फोर पोजीशन जीईटी के लिए निकाला गया है। अभी इसका बात करते हैं एप्लीकेशन का फॉर्म भरने का डेट कब से स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट कब तक है। देख सकते हैं आपका जो फॉर्म भरने का जो डेट है आपका seven Feb two thousand twenty three से आपका स्टार्ट हो रही है, दस बजे से लिंक एक्टिवेट होगा। और लास्ट डेट जो सबमिशन का रखा गया आपका twenty eight Feb last date रखा गया है। जितना जल्दी हो सके आप फॉर्म को भर लें। अगर फॉर्म भरने में कोई भी आपको दिक्कत हो रही है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर कुछ भी आपको एडवर्टाइजमेंट समझ में नहीं आ रहा है तभी भी आप कमेंट करें, हमें ज़रूर आपकी कमेंट की रिप्लाई दी जाएगी। अगर ज़रूरत पड़ा तो आपको वीडियो भी बना के हम दिखा सकते हैं। ओके, चलिए अगर नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इसमें ये क्वालिफिकेशन क्या है। तो क्वालिफिकेशन कैटेगरी में जाते हैं हम लोग। Eligibility criteria S R D special recruitment drive जो था ये आपका एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए। आप देख सकते हैं सीनियर मैनेजर जियोलॉजी डिपार्टमेंट से आपका पोस्ट ग्रेजुएट इन जियोलॉजी होना चाहिए। सर्वे में आपका है आपका जो डिग्री मांगा गया है माइनिंग सिविल इंजीनियरिंग से आपका डिग्री होना चाहिए। इलेक्ट्रिकल के लिए आपका आपका electrical instrumentation electronic telecommunication electronics and communication इस डिपार्टमेंट से आपका इंजीनियरिंग कंप्लीट होना चाहिए इलेक्ट्रिकल कैंडिडेट के लिए इलेक्ट्रिकल पोस्ट में। और आर एन डी में आपका केमिकल इंजीनियरिंग से आपका डिग्री होना चाहिए। ओके, और साथ ही साथ एमएनसी में बात करें तो आपका bachelor degree in arts science commerce इससे अगर आपका है तो आप एलिजिबल है। उसके साथ एक्सपीरियंस भी बात करेंगे कितने साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। साथ ही साथ इसमें आपको मांगा गया है with engineering with okay diploma in material management में आपका डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री आपका होना चाहिए। और एमबीए आपका, अगर आपने एमबीए भी कर रखा है मटेरियल मैनेजमेंट से तभी भी आप एलिजिबल है इस पोस्ट को भरने के लिए, पर साथ में एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका। और बात करते हैं अब मैनेजमेंट ट्रेनिंग। मैनेजमेंट ट्रेनिंग में मैंने आपको बताया था क्वालिफिकेशन क्या लगेगा। फाइनेंस में पोस्ट निकाले गए थे, एच आर लो और एम एन सी मटेरियल में निकाला गया था। इसमें आपको M B A in finance होना चाहिए। ओके, आपका two years post graduation degree और डिप्लोमा होना चाहिए आपका एच आर और पर्सनल में होना चाहिए।
ठीक है। लॉ में आपका बैचलर डिग्री लॉ होना चाहिए including five years integrated LLB के साथ। और एमएनसी में आपका टू इयर्स का full time post graduate degree और या डिप्लोमा होना चाहिए, इंस्टीट्यूशन इन मटेरियल से आपका एमबीए कंप्लीट होना चाहिए डिप्लोमा। ओके, तो अभी बात करते हैं हम लोग Electrical Engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो जीईटी पोजीशन के लिए निकाला गया है। इलेक्ट्रिकल में आप देख सकता है, आप जब फुल टाइम डिग्री आपका होना चाहिए इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से, मिनिमम सिक्सटी परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। और मैकेनिकल में आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग या माइनिंग मशीनरी से आपका अगर है डिग्री, तभी भी आप एलिजिबल है इसको अप्लाई करने के लिए। चलिए बात करते हैं, कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट नोट्स दिया हुआ है। For the post M T G T final year student of the above mention qualifying degree for each cadre discipline whose result are waited, जिनका रिजल्ट रुका हुआ है, ठीक है, अभी रिजल्ट आया नहीं है, but otherwise eligible fulfilling all eligibility criteria, मतलब जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको आप फुलफिल कर रहे हैं बट आपका रिजल्ट वेटेड में है, तब भी, भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को। जो फाइनल ईयर में स्टूडेंट है जिन्होंने एग्ज़ाम दे रखा है, उनका रिजल्ट नहीं आया है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। पर इन्होंने कुछ कंडीशन रखा है, candidates will not have any backlog paper, उनका कोई पेपर बैक नहीं होना चाहिए, ओके, कोर्स के ड्यूरेशन में, तब वो एलिजिबल नहीं है अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे एज लिमिट क्या रखा गया है। एज लिमिट जो रखा गया है मैनेजमेंट ट्रेनिंग और जीईटी का एज लिमिट रखा गया है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का। आपका जो जनरल के लिए जो एज रखा गया आपका ट्वेंटी एट ईयर्स आपका मैक्सिमम एज रखा गया है। इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी दे रखा गया है। एससी के लिए, एसटी के लिए फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए नॉन क्रिमिनल थ्री इयर्स है। और आप देख सकते हैं पीडब्ल्यूडी में जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए दस साल का है, ओबीसी के लिए तेरह है, एससी एसटी के लिए पंद्रह, ये पीडब्ल्यूडी के लिए है। ओके, अब बात करते हैं इसमें आपका जो मैंने बताया था SRD special recruitment drive जो था, जो एक्सपीरियंस वाले लोग के लिए था, जो पोजीशन जो मैंने बताया था सीनियर मैनेजर और डिप्यूटी मैनेजर का पोजीशन था। इसमें आपका मैक्सिमम एज रखा गया है फोर्टी सेवन जनरल के लिए और डिप्यूटी मैनेजर पोस्ट के लिए आपका फोर्टी इयर्स का एज रखा गया है। बात करें इसका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस का, क्वालिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया था। एक्सपीरियंस जो है आपका, आपका मिनिमम नाइन इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए as a position of senior manager आप अप्लाई करते हैं तो। और डिप्यूटी मैनेजर अप्लाई करने के लिए आपके पास मिनिमम थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। पे स्केल भी आप इनका देख सकते हैं, ये आपका स्केल ऑफ लोअर ग्रेड, मतलब अभी जो आप काम कर रहे हैं वो इस पे स्केल पे आप काम कर रहे हैं, तभी जाके आप ये पोस्ट के लिए एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, गवर्नमेंट सेक्टर में जो काम कर रहे हैं उनके लिए।
चलिए बात करें इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस देखें तो सिलेक्शन प्रोसेस में आप देख सकते हैं आपका जी टी एम टी के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जो सेवेंटी परसेंट वेटेज रहेगा, ओके, और थर्टी परसेंट का आपका रहेगा ये interview, personal interview thirty percent, total hundred percent पे आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, ठीक है। तो अभी इसमें तो कोई सिलेबस मेंशन नहीं है कि किस सेक्शन से कितने सारे नंबर ऑफ क्वेश्चन आएंगे। अगर मिलता है तो आपके लिए ज़रूर मैं वीडियो बनाऊंगा सिलेबस वाइज कितने किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आते हैं और अपना टेक्निकल का वेटेज कितना रहेगा सी बी टी एग्ज़ाम में। और यहाँ आप देख सकते हैं मैनेजमेंट सीनियर मैनेजर और डिप्टी मैनेजर के लिए भी एग्ज़ाम होने वाला है जो टू स्टेप प्रोसेस में होगा। एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और एक पर्सनल इंटरव्यू होगा, जिसमें वेटेज आपका रखा गया रिटर्न में एट्टी परसेंट का वेटेज रखा गया और इंटरव्यू में आपका ट्वेंटी परसेंट का वेटेज रखा गया। मेरिट आपका हंड्रेड परसेंट का वेटेज पे बनेगा, ओके। आपका क्वालिफाइंग मार्क्स भी रखा गया, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो रखा गया सीबीटी के लिए short listing candidate for personal thirty percent आपका रखा गया मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, ओके, जो अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए, और ओबीसी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट रखा गया है, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसका अभी जो इसका जो जो आपका जो कम्युनिकेशन का जो मीडियम जो रहेगा आपका, जो भी करेगा कम्युनिकेशन, ये आपका एस सी एल जो करेगा आपका सी बी टी इंटरव्यू डेट, आपका एग्ज़ाम कब हो रहा है, इंटरव्यू कब हो रहा है, ये सारे आपके मेल के थ्रू ही कम्युनिकेट किए जाएंगे। आपका कॉल लेटर भी आपको मेल पे आ जाएगा जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होते हैं रिटन एग्ज़ाम के लिए, ओके। बात करें इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो फ़ीस रखा गया आपको जनरल कैंडिडेट के लिए, आपका जो एप्लीकेशन फ़ीस है आपका देख सकते हैं आपको the general OBC EW candidate required to pay non refundable application fee जो है आपका फाइव हंड्रेड आपका नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है, okay. And all other candidate expected for paying fees including PWD, ठीक है। Internal candidate not required to pay the application, जो कैंडिडेट पहले से काम कर रहे हैं एस सी एल में उनके लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं लग रहा है। तो आज का जो एडवर्टाइजमेंट बस इतना ही था। आप फॉर्म भरे जितना जल्दी हो सके, जो इसका लास्ट डेट है कोशिश करें उसके लास्ट डेट से पहले फॉर्म भर ले, नहीं तो बाद में क्या होता है कि उसके साइट पे ज़्यादा ट्रैफिक होने के कारण फॉर्म आपका सबमिट नहीं हो पाता है सही तरीके से। तो कोशिश करें जो लास्ट डेट है आपका ट्वेंटी एट फेब, उससे पहले फॉर्म भर लें। अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है फॉर्म भरने में, आपको समझ में नहीं आया एडवर्टाइजमेंट, तो आप ज़रूर हमें कमेंट करें, ओके। और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें अभी जॉब की ज़रूरत है, जो जॉब सीकिंग में है, उन्हें बहुत हेल्प मिलेगी। और आप अगर हमारे चैनल को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलेगी, जिससे आगे चल के आपके लिए और भी बेहतरीन जॉब अपडेट लेकर आते रहेंगे। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपको नए जॉब अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।